श्रुति को नींद ही नहीं आ रही थी। वो जब भी आंखें बंद करती उसकी आंखों के सामने राधे की वो आंखें आ जाती जो उसे बेचैन करने के लिए काफ़ी थी। अगले दिन राधे अपने केबिन में काम में लगा हुआ था, तभी किसी ने डोर नॉक किया। राधे के कम इन बोलने के बाद केबिन का दरवाज़ा खुला और एक लंबा चौड़ा आदमी काले रंग के सूट में हाथ में एक फाइल लिए अंदर आया। राधे ने उसकी तरफ देखा तो उस आदमी ने वो फाइल राधे की तरफ बढ़ाते हुए बोला, सर इसमें सारी डिटेल्स है। राधे ने वो फाइल ले ली और उस आदमी को जाने का इशारा किया। वो आदमी तुरंत वहां से चला गया। राधे ने अपनी नज़रें फाइल में डाली जिसमें श्रुति की सारी इन्फॉर्मेशन थी। राधे ने वो फाइल खोली और पढ़ने लगा। हर एक पेज को पढ़ने के बाद उसके चेहरे के भाव बदलने लगे। आखिर राधे ने गुस्से से फाइल को टेबल पर जोर से पटक दिया और तुरंत ही केबिन से बाहर चला गया। ऑफिस से निकलते वक्त राधे ने ड्राइवर को गाड़ी निकालने को कहा। ड्राइवर ने अपना सर हाँ में हिलाया और गाड़ी निकालने के लिए चला गया। राधे के गार्ड्स भी अपनी गाड़ी निकालने चले गए। राधे जैसे ही बाहर पहुंचा, ड्राइवर ने गाड़ी राधे के सामने लाकर रोक दी। राधे के पीछे खड़े एक गार्ड ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और राधे गाड़ी के अंदर बैठ गया। गार्ड ने वापस से गाड़ी का दरवाज़ा बंद कर दिया और दूसरी गाड़ी की तरफ बढ़ गया जो राधे की गाड़ी के बिल्कुल पीछे ही खड़ी थी। राधे की गाड़ी चल पड़ी। श्रुति किचन में खाना बना रही थी। खाना लगभग बन चुका था, बस रोटियां ही बाकी रह गई थी। तभी किसी ने डोरबेल बजाया। श्रुति जल्दी से दरवाज़ा खोलने के लिए बढ़ गई। दरवाज़ा खोलते ही श्रुति चौंक गई। सामने राधे खड़ा था और उसके पीछे उसके गार्ड्स। श्रुति हैरानी से राधे को देखे जा रही थी। ये पहली बार था जब श्रुति ने राधे के तरफ गौर से देखा और नजरें नहीं चुराई और राधे भी श्रुति को देख रहा था। श्रुति ने सलवार सूट पहन रखी थी और अपने बालों को चोटी बांध रखी थी और उसके गालों पर थोड़ा सा आटा लगा हुआ था जिसे उसके चेहरे पर आए हुए लट छुपाने की कोशिश कर रहे थे। राधे का मन किया कि वो उन लटों को हटा दे और उसके हाथ बढ़ भी गए थे। फिर अचानक अंदर से श्रुति की चाची की आवाज़ आई, कौन है? राधे के हाथ नीचे हो गए। श्रुति के चाचा भी घर आ चुके थे, वो भी बाहर आ गए। वो जैसे ही दरवाज़ा के पास पहुंचे, सामने राधे को देखा और देखकर सन्न रह गए। फिर अचानक से श्रुति को साइड करते हुए धीरे से श्रुति से बोले, यहाँ खड़ी खड़ी क्या देख रही है, जा जल्दी चाय बना ला। राधे ने जब यह सुना तो उसके चेहरे के एक्सप्रेशन एकदम से कठोर हो गए। श्रुति के चाचा ने राधे से अंदर आने के लिए कहा। राधे गार्ड को बाहर रोककर खुद अंदर चला गया।
राधे सोफे के सामने बैठा हुआ था। उसके सामने श्रुति के चाचा चाची बैठे हुए थे। उन दोनों में से किसी की भी हिम्मत नहीं हुई कुछ भी कहने की। थोड़ी ही देर में श्रुति सभी के लिए चाय बनाकर ले आई। सभी को चाय देकर श्रुति वापस किचन में चली गई। राधे ने चाय का एक सिप लिया और एकदम से कहा, मैं आपकी बेटी को पसंद करता हूँ और उससे शादी करना चाहता हूँ। चाचा चाची का चेहरा खुशी से चमक उठा। राधे ने आगे कहा, और मैं ये शादी कल ही करना चाहता हूँ कोर्ट में। चाचा ने फ़ौरन कहा, पर हमारी बेटी तो पढ़ाई के लिए बाहर गई हुई है। राधे ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं श्रुति की बात कर रहा हूँ। चाचा चाची का चेहरा तुरंत उतर गया। राधे ने चाय का कप खाली हो जाने के बाद कप टेबल पर रखा और उठ खड़ा हुआ। चाचा चाची भी साथ ही खड़े हो गए। राधे ने एक नज़र किचन की तरफ देखा जहां श्रुति रोटियां बना रही थी और राधे मुस्कुराते हुए दरवाजे की तरफ बढ़ गया। अचानक राधे रुका और चाचा चाची से कहा, कल मेरी दुल्हन तैयार रहनी चाहिए, मैं कल उसे लेने आऊँगा। कल तक उसका अच्छे से ख्याल रखना, वरना। राधे ने दोनों को घूरा और तेज कदमों से चला गया। श्रुति के चाचा चाची दरवाजे पर ही शॉक्ड हुए खड़े रह गए। अगर आपको यह कहानी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि कहानी का अगला भाग आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।